सागर के बीना तहसील मुख्यालय से महज 30 किलोमीटर की दूरी पर ग्राम पंचायत लखाहार बेतवा नदी पर इन दिनों सागर और बीना के रेत माफियाओं के द्वारा दिन रात नदी में बोट डालकर अवैध उत्खनन कर सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रॉली और दर्जनों डंपर से रेत का अवैध परिवहन किया जा रहा है। रेत माफियाओं से पुलिस तथा राजस्व और माइनिंग के अधिकारी इस कदर खौफ खाते हैं कि रेत निकालने वाली जगह पर कार्रवाई की दूर की बात है, वहां जाने की हिम्मत भी नहीं जुटा पाते हैं। पिछले पंद्रह दिनों से रेत का कारोबार धड़ल्ले से जारी है, जिससे रोजाना राज्य सरकार को लाखों रुपए के राजस्व की हानि हो रही है। इन्हीं रेत माफियाओं के द्वारा दो वर्ष पूर्व भी इसी तरह का अवैध रेत उत्खनन किया गया था, जिससे परेशान ग्रामीणों ने भोपाल जाकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह से शिकायत की थी। तब कहीं जाकर मुख्यमंत्री के व्यक्तिगत दखल के बाद ये अवैध रेत खदानों पर रोक लग पाई थी। लेकिन वही रेत माफिया अब फिर से सक्रिय हो गए हैं। स्थानीय ग्रामीणों ने ऑफ कैमरा बताया कि हम लोग शिकायत नहीं बल्कि विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करेंगे, क्योंकि अवैध उत्खनन की जानकारी ग्राम कोटवार से लेकर जिला कलेक्टर तक को है, लेकिन इन रेत माफियाओं को रोकने की हिम्मत कोई अधिकारी नहीं जुटा पा रहा। बीच गांव में सड़क होने के कारण रात दिन ट्रैक्टर ट्रॉली और डंपर दौड़ती रहती है, जिससे हम सभी ग्रामीण चैन से जी नहीं पा रहे हैं। जब NEWS 21 ने इन अवैध रेत घाटों का दौरा किया तो ग्रामीणों के द्वारा बताई गई एक एक बात सत्य निकली। जब NEWS 21 के संवाददाता ने बीना एसडीएम देवेंद्र प्रताप सिंह से जानकारी चाही तो उन्होंने पहले तो कुछ भी कहने से इनकार कर दिया, लेकिन जब उन्हें अवैध रेत खनन के वीडियो दिखाए गए तो उन्होंने कहा कि आप रेत माफियाओं का नाम बताओ, हम दिखवाते हैं, लेकिन ऑन कैमरा बाइट देने से उन्होंने इनकार कर दिया।
और भैया समझ लियो, आजकल अपन खतरनाक मूड में गड़बड़ करने वालों को छोड़ेंगे फोड़ेंगे नहीं, फार्म में है मामा अभी। और तो एक तरफ माफियाओं के खिलाफ अभियान चल रहा है, मसल पावर का रसूख का इस्तेमाल करके कहीं अवैध कब्जा कर लिया, कहीं भवन तान दिए, कहीं ड्रग माफिया। सुन लो रे, मध्य प्रदेश छोड़ देना, नहीं जमीन में गाड़ दूंगा दस फीट, पता नहीं चलेगा कहीं भी किसी।